हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको भेड़ बकरियों के जो जहाँ बहुत ही खतरनाक जो बीमारियाँ होती हैं उसके लिए आपको एक रामबाण दवा बताऊंगा। उस एक ही दवा से आप अपनी भेड़ बकरियों को यदि पिलाएंगे, लिक्विड होगा, जिससे आप अपनी भेड़ बकरियों की कई बीमारियों का इलाज आप आसानी से कर सकते हैं। जो कि बहुत से भेड़ पालक या बकरी पालक हैं उस तरह की बीमारियों से अपनी भेड़ बकरियों से के प्रति ग्रसित भी रहती हैं उनकी भेड़ बकरियाँ, और उन्हें बहुत ज़्यादा नुकसान भी उठाना पड़ता है। तो वो कौन सी दवा है उसके बारे में बताया जाएगा। लेकिन जो भेड़ पालक या बकरी पालक इस चैनल पर अभी नहीं आए हैं या पहली बार आप इस चैनल से जुड़े हैं तो पहले आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन और आल वाला ऑप्शन दबाएं, क्योंकि इस चैनल पर पता है कि आपको सही जानकारी के साथ वीडियो दी जाती है। देखो, सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब भी यदि आपकी भेड़ बकरियाँ चाहे छोटे हों या बड़े हों, उनमें यदि नाक से डिस्चार्ज आ रहा है, गाढ़ा डिस्चार्ज आ रहा है बहुत ज़्यादा, और सांस लेने में तकलीफ आ रही है, मुँह फाड़ करके सांस ले रहा है, यानी रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो गया है, तो उसमें आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। इसी तरह से यदि आपकी भेड़ बकरियों में सांस के साथ साथ यदि बुखार हो जाती है, टेम्परेचर हाई हो जाता है, जब बुखार हो जाती है तो उस स्थिति में आपकी बकरियां इस तरह की बीमारी में बकरियां सुस्त हो जाती हैं, खाना पीना नहीं करती हैं, जुगाली नहीं करती हैं। रही बात, कई बार यदि बकरियों में यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन हो जाए, यानी मूत्र नलिका से संबंधित कोई भी यदि संक्रमण हो जाता है तो भी आप उस दवा का प्रयोग कर सकते हैं। इसी तरह से माइकोप्लाज्मा से संबंधित यदि कोई इन्फेक्शन यदि बकरियों में हो जाता है तो भी आप उसका प्रयोग कर सकते हैं। या किसी तरह की जो बैक्टीरियल या वायरल इन्फेक्शन, जो लगभग लगभग जो बीमारियां में आप उनका प्रयोग कर सकते हैं, जो कि आपकी बकरियों में बहुत ही फ़ायदा देती है। देखो, मैं कौन सी दवा की बात कर रहा हूँ जो आपको स्क्रीन के ऊपर दिख रही है, EnrotasBH, जो आती है इंटास की, जिसके अंदर साल्ट आता है एनरोफ्लोक्सासिन ब्रोमेन हेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड, जिसमें पर एमएल के अंदर एनरोफ्लोक्सासिन आता है 100 mg, और जो ब्रोमेन हेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड जो आता है वो आता है पर एमएल में 7.5 mg। तो यदि आप इसका प्रयोग जिस तरह से यदि डोज बताऊं निकाल करके, तो एक एम एल पर 10 के जी बॉडी वेट, यानी जिन भेड़ बकरियों का वजन 10 के जी है तो आप इस दवा का प्रयोग एक एम एल कर सकते हैं। 20 के जी दो एम एल, तीस के जी तीन एम एल। इसी तरह से जिनका बॉडी वेट थोड़ा ज़्यादा है, 50 के जी है, तो आप उसे 5 एम एल दे सकते हैं। रही बात ये लगातार आप अपनी भेड़ बकरियों में 3 से 5 दिन भी आप प्रयोग करवा सकते हैं। देना कैसे है, 3 से 5 एम एल की जो सिरिंज होती है उसमें आप भरें और आप अपनी बकरियों को डायरेक्ट ओरली, किसी में मिला करके नहीं देना है, कोई पानी में नहीं देना है, बेटर जेल लेना है तो आपको डायरेक्ट ओरली मुंह के अंदर ही देना है।
रही बात ये बकरियों के लिए सेफ भी रहती है, तो आप अपनी भेड़ बकरियों में छोटे से लेकर के बड़े में आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, जो कि किसी भी तरह की जो इस तरह की बीमारियां हैं उनमें ज़्यादा सेफ रहती हैं। रही बात इस तरह की बीमारियों से ज़्यादातर बकरियां ग्रसित भी रहती हैं, तो आप इस दवा का प्रयोग अपनी बकरियों में करवा सकते हैं। यदि बहुत ही ज़्यादा दिक्कत हो जाती है तो सुबह और शाम भी आप प्रयोग कर सकते हैं, अन्यथा आप 24 घंटे के अंतराल में आप इसको रिपीट कर सकते हैं। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि ये दवा आपकी भेड़ बकरियों में क्या काम करती है, कौन कौन से रोगों के अंदर काम करती है, कितनी डोज देनी चाहिए छोटे बड़े के लिए। और रही बात इस तरह की जो दवा होती है वह लगभग लगभग बीमारियों में आपकी बकरियों में काम करती है, तो इसलिए एक आपके लिए रामबाण ही है। ज़्यादातर जो बकरियां इस तरह की बीमारी से ग्रसित रहती हैं उसकी वजह से बकरियों में कई बार secondary bacterial infection, viral infection, बाद में बकरियों की कई बार डेथ भी हो जाती है। तो आप ये शुरुआती स्टेज में इस तरह के सिम्टम देखने को मिले तो आप ये दवा का प्रयोग करते हुए वीडियो जितना हो सकता है भेड़ पालक बकरी पालक उनके साथ शेयर करें। इसी तरह से वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।